दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे reasoning का प्रैक्टिस सेट। ओके, तो इसमें हम 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। 50 क्वेश्चन का ये सेट होगा। वीडियो थोड़ा लॉन्ग हो सकता है क्योंकि हम इसको पूरा सॉल्व करेंगे 50 क्वेश्चन को। और अगर आपको थोड़ी सी स्पीड में प्रॉब्लम लगे, कम लगे या ज़्यादा लगे, तो आप स्पीडोमीटर से आप मैनेज कर सकते हैं यूट्यूब के। तो अगर आपको स्लो लगे तो आप उसको स्पीड को बढ़ा करके देख सकते हो, ठीक है। और इसी प्रकार अब आपको प्रैक्टिस सेट जो है मिलते रहेंगे, ठीक है। ये पहला प्रैक्टिस सेट है और इसी के साथ साथ आपको जीके का प्रैक्टिस सेट भी मैं सॉल्व कराता रहूँगा, ठीक है। उसमें भी हम आ, हर प्रैक्टिस सेट में 50 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इस तरह से मैं आपको प्रैक्टिस सेट जो है कराऊंगा और ये आपकी प्रैक्टिस के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी और जो टाइम है वो आपका बचेगा, ठीक है। एग्ज़ाम में आपका टाइम बचेगा अगर आप प्रैक्टिस अच्छे से करते हैं तो। और ये पहला प्रैक्टिस सेट है, ठीक है। इसी प्रकार मैं आपको वीक में तीन या चार प्रैक्टिस सेट आपको कराता रहूँगा, ठीक है, reasoning और जीके के। और साथ में इंग्लिश के, इंग्लिश का हंड्रेड क्वेश्चन का सेट नहीं कराऊंगा मैं, ठीक है। उसमें जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है लगभग पचास क्वेश्चन मैं उसमें सोल्व कराया करूंगा, ठीक है। जब भी उसका प्रैक्टिस सेट होगा इंग्लिश का, उसमें फिफ्टी क्वेश्चन के अराउंड आपके सोल्व करा दिया करूंगा, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं। तो अगर मैंने आपको बता ही दिया, अगर थोड़ा स्लो लगे तो आप इसकी स्पीड बढ़ा करके देख सकते हो। सबसे पहले अप्रोच आपको खुद ही लगाना है, क्वेश्चन को क्वेश्चन को सोल्व करना है और हो सके तो बिना वीडियो को स्किप किए आपको मुझसे पहले जो है क्वेश्चन को आ, मतलब क्वेश्चन का को की अप्रोच लगानी है, उसको सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। जो स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन है, चार से पाँच क्वेश्चन रहेंगे आपके नंबर सीरीज से, ठीक है। तो नंबर सीरीज से क्वेश्चन रहेंगे और ये क्वेश्चन जो question paper है 2017 में पूछा गया था, ठीक है। 2017 का मैंने ये लिया है और इसमें मैं लास्ट ईयर के और जो मॉडल प्रैक्टिस सेट है वो भी आपको सॉल्व कराऊंगा, तो दोनों रहेंगे, इसमें मिक्स रहेंगे, ओके। तो ये लास्ट ईयर का मैंने लिया है जो कि 2017 में पूछा गया था। अब आगे बढ़ते हैं और 2018 का भी मैं आपको सॉल्व कराऊंगा किसी दिन, ठीक है, आप टेंशन ना ले। अब चलिए अब सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है, सीरीज लिखी हुई है तैंतीस, तैंतीस, दस, तैंतालीस और तिरपन और नाइन्टी सिक्स। यहाँ पर आपको बताना है ये आगे क्या आएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसमें आपको देखिए आपको तुरंत ही क्वेश्चन को देख, देखने के बाद ही अप्रोच लगाना स्टार्ट कर देना है कि क्या हो सकता है, इसमें जुड़ तो नहीं रहा, कहीं पे माइनस तो नहीं हो रहा, मल्टीप्लाई तो नहीं हो रही। इस तरह से आप तरह तरह के जो है चीज़ें चीज़ें आप अप्लाई करेंगे, कहीं ना कहीं आपकी जो है वो फिक्स बैठ ही जाएगा, ठीक है। और थोड़ा सा संख्या को देख के भी आप करना, जैसे यहाँ पर तैंतीस है, दस, तैंतालीस, तो यहाँ पर इतना ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, यानी यहाँ पर गुणा भाग का कोई भी रोल नहीं है। यहाँ पर इस तरह के अगर आपको क्वेश्चन मिले, ज़्यादा डिफरेंट ना दिखे, तो वहाँ पे जोड़ या घटा, यानी आप उसको जोड़कर या घटा करके देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जोड़ा गया है, ये सीरीज बन रही है इस तरह से, तैंतीस प्लस दस को जोड़ा गया है तो आ गया तैंतालीस, ठीक है। तैंतीस प्लस दस कितने होते हैं, तैंतालीस। फिर दस और तैंतालीस को जोड़ा गया है, ऐड किया गया है, तो कितना हो जाएगा, तिरपन, ठीक है। फिर तैंतालीस और तिरपन को ऐड किया गया है तो आ जाएगा छियानवे, ठीक है। कितना आ जाएगा, छियानवे। तो अब उसी प्रकार से हम इनको ऐड करेंगे जिससे ये वाली संख्या यहाँ पर आ जाएगी, तो ये कितना हो जाएगा, छः तीन नौ और नौ नौ पाँच चौदह, ठीक है, एक सौ उनचास, वन फोर्टी नाइन ये हो जाएगा। Option number D is right answer. तो इस तरह से आपको करना है। नेक्स्ट है, सेम सीरीज पूछी पूछी गई है, यहाँ पे आपको बताना है क्या आएगा, ठीक है। तेरह, चौबीस, सैंतीस, इकसठ और अट्ठानवे। देखिए बहुत इजी, मतलब इतना टफ नहीं था ये, काफ़ी इजी था, इसलिए आपको आरा मतलब आसानी से इसको सोल्व कर पा रहे होंगे। चलिए, तो इसमें भी सेम अप्रोच लगाई गई है। देखिए तेरह चौबीस कितने होते हैं, सैंतीस, ठीक है। तेरह को और चौबीस को ऐड किया तो सैंतीस आ जाएगा। फिर चौबीस और सैंतीस को ऐड करेंगे इन दोनों को तो आ जाएगा सिक्सटी वन, ठीक है। और सेवन सैंतीस और इकसठ को ऐड करेंगे तो आ जाएगा नाइन्टी एट। अब उसी प्रकार से हम इकसठ को और अट्ठानवे को ऐड करेंगे इस संख्या को लाने के लिए, तो कितना हो जाएगा, नाइन और six nine one four nine, sorry हाँ वन फाइव नाइन, यानी एक सौ उनसठ यहाँ पर आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो इस तरह से आपको सोल्व करना है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। हम्म नेक्स्ट है, नेक्स्ट यहाँ पर सीरीज दी गई है, आपको यहाँ पर बताना है क्या आएगा, ठीक है। उन्नीस सॉरी नौ उन्नीस सैंतीस seventy five one forty nine, इस तरह से यहाँ पर सीरीज दी गई है, आपको बताना है यहाँ पर क्या आएगा, ओके। तो उसी तरह से आपको अप्रोच लगा करके देखनी है क्या यहाँ पर हो रहा है क्या नहीं, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए। देखिए अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा क्या हो सकता है, यहाँ पर आप अप्रोच लगाइए जल्दी से। सीरीज जो है बढ़ती हुई जा रही है, तो यहाँ पर क्या हो सकता है, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंट भी दिख रहा है मुझे, ठीक है।
तो यहाँ पर क्या हो सकता है, जल्दी से अप्रोच लगाओ और आंसर इसका दो फटाफट से। देखिए यहाँ पर किया गया है, स्टार्टिंग में नौ है, नौ से उन्नीस बनाया गया है, फिर उन्नीस से सैंतीस, सैंतीस से सेवेंटी फाइव। तो ये कैसे बना है, ये बना है आपका इस तरह से। यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ मैं। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, नौ की गुणा दो से करेंगे तो नौ दूनी अट्ठारह और प्लस के एक ऐड किया तो यहाँ पर हो गया उन्नीस, ठीक है। उन्नीस की गुणा दो से करेंगे, मतलब मल्टीप्लाई टू से हो रहा है, उसमें प्लस माइनस वन हो रहा है, ठीक है। उन्नीस दूनी अड़तीस और अब के क्या हो जाएगा, इस बार यहाँ पर एक ऐड किया गया था, यहाँ पर क्या किया गया है माइनस वन, तो उन्नीस दूनी अड़तीस में से एक गया थर्टी सेवन। इस प्रकार से देखिए थर्टी सेवन आ गया यहाँ पर। अब इसको करेंगे सैंतीस गुणा दो, सैंतीस गुणा दो कितने होते हैं, चौहत्तर, ठीक है, सेवेंटी फाइव, और सेवेंटी फाइव में प्लस ऐड करेंगे वन तो आ जाएगा यहाँ पर सॉरी सेवेंटी फोर, सैंतीस दूनी सेवेंटी फोर और ये हो जाएगा एक ऐड करेंगे तो सेवेंटी फाइव आ जाएगा। उसी प्रकार से देखिए एक यहाँ पर प्लस किया गया, फिर माइनस, फिर प्लस, तो अब के क्या होगा, माइनस होगा। सेवेंटी फाइव की जब आप दो से गुणा करेंगे, सेवेंटी फाइव इंटू टू और माइनस के यहाँ पर वन करेंगे तो आ जाएगा आपका वन फोर्टी नाइन। जब वन फोर्टी नाइन की आप मल्टीप्लाई करेंगे दो से, ठीक है, और प्लस उसमें एक ऐड कर देंगे तो आपका आंसर हो जाएगा two ninety two ninety eight, sorry two ninety nine, two ninety nine यहाँ पर आंसर आ जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा तीसरे क्वेश्चन का। ओके, टू नाइन्टी नाइन यानी दो से गुणा कर दिया गया है, जैसे नौ की गुणा दो से करी प्लस एक ऐड कर दिया गया, फिर उन्नीस की गुणा दो से करी माइनस के एक ऐड कर दिया गया है, मतलब माइनस कर दिया गया है, फिर सैंतीस की गुणा दो से करी इसमें प्लस एक ऐड कर दिया गया है, फिर पिछहत्तर आ गया, फिर पिछहत्तर की गुणा दो से करी उसमें एक माइनस कर दिया गया है, ठीक है, मल्टीप्लाई टू से करके प्लस माइनस वन उसमें किया गया है। इस तरह से आप क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेईस ग्यारह चौंतीस पैंतालीस सेवेंटी नाइन यानी उन्यासी, यहाँ पे आपको बताना है क्या आएगा। ओके, इसमें आपको आंसर बताना है क्या आएगा, फटाफट से जल्दी से। देखिए इसमें भी बहुत ही, देखिए कहीं पे ज़्यादा हो रहा है, तेईस से ग्यारह हो गया, फिर ग्यारह से चौंतीस, तो यहाँ पे प्लस माइनस हो रहा है, मतलब कम ज़्यादा, कहीं पे कम हो रहा है, कहीं पर ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर ऐड करके आप देख सकते हैं, तेईस में ग्यारह ऐड करेंगे तो आ जाएगा थर्टी फोर। सेम जो मैंने ऊपर बताई थी अप्रोच वही यहाँ पर है, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो आ जाएगा थर्टी फोर, फिर ग्यारह और चौंतीस को ऐड करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी फाइव, फिर चौंतीस को और पैंतालीस को ऐड करेंगे तो आ जाएगा सेवेंटी नाइन, फिर सेवेंटी नाइन और पैंतालीस को हमें ऐड करना है, ये वाली हमारी संख्या आ जाएगी। तो कितना हो जाएगा, नौ पाँच चौदह और सा, सात चार ग्यारह और एक बारह, एक सौ चौबीस, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर भी सीरीज है, आपको बताना है यहाँ क्या आएगा, यहाँ बताना है आपको क्या आएगा। ओके, तो ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है, मतलब टफ नहीं है इतना, बहुत इजी क्वेश्चन है सारे। तो इसमें बताना है आपको, देखिए इस तरह के क्वेश्चन को अल्फ़ाबेट पर जो आधारित क्वेश्चन होते हैं, एक तो ये तरीका है कि आप उसका जो स्थान है, जैसे ए एक नंबर पे आता है, बी दो नंबर पर, डी चार पर, तो इस तरह से आप यहाँ पे एक मान सकते हैं कि एक लिखा हुआ है, यहाँ दो लिखा हुआ है, यहाँ तीन या चार, इस तरह से भी मान सकते हैं। लेकिन आपको इस तरह से नहीं मान के, देखिए कुछ क्वेश्चंस को आप संख्या के थ्रू ही आप सोल्व कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ मानने की ज़रूरत नहीं है, आप इजीली उंगलियों पर आप सोल्व कर सकते हो, ठीक है। जैसे ए ए बी, फिर बी के बाद सी डी, फिर डायरेक्ट मतलब भाई पेयर बन रहा है, लेकिन A B C D E F G H direct A B C D लिखी हुई है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर आएगा आई और जे, सीधी सी बात है, पूरी ए बी सी डी लिखी हुई है लेकिन पेयर बना करके, तो आई और जे, आई जे कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी, तो हो जाएगा ये वाला आंसर, ठीक है। तो इस तरह से आप इजीली कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लगते आ, मतलब इस तरह से सोचते कि यहाँ पर ए है, एक है, यहाँ दो है, ये तीन है, ये चार है, फिर यहाँ पर आप इसी तरह से आते, यानी नौ और दस करते, फिर नौ और दस का स्थान देखते कि क्या होता है, यानी आई और जे होता है, मतलब कर सकते हैं किसी भी तरह से, लेकिन जो जल्दी आप सॉल्व कर सकते हो, जल्दी अप्रोच लगा सकते हो, वो आप करिए, ठीक है। तो इस तरह से आप हो सके तो उंगलियों पर करने की कोशिश कीजिए, लेकिन अल्फ़ाबेट में भी कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको नंबर के आधार पर ही सॉल्व होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो आएंगे आगे तो हम उनको भी देखेंगे। तो पांच क्वेश्चन हमारे सॉल्व हो चुके हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पर आपको बताना है, सीरीज है ये, इसमें आपको बताना है क्या आएगा। ओके, जल्दी से फटाफट से बताइए कि यहाँ पर क्या आएगा। देखिए सी, सी में आप तीन बार आगे गिनोगे, उंगलियों पे सॉल्व करना है आपको, फटाफट से हो जाएगा भाई। तीन उंगली पे गिन लो आप, सी डी ई एफ, तो तीन पे आ रहा ना। फिर ऐसे डी को चेक करो आप, या फिर यहाँ पर चेक कर लो, F I J sorry F G H I, बिल्कुल तीन, तीस, तीन उंगली पे ये आ रहा है, एफ से आई जा कर के तीन उंगली, तीसरी उंगली पे आ रहा है। उसी प्रकार से यहाँ पे चेक करो, यहाँ भी चेक करो, सॉरी इस वाले से, बीच वाले से, डी ई एफ जी यहाँ पर भी तीन पर आ रहा, यानी कि मुझे पता चल गया एकदम से उंगलियों पे आपको सोल्व करना है तुरंत। और इसमें मुझे पता चल रहा है कि हर वाला जो मतलब नेक्स्ट वाला जो अल्फ़ाबेट लिखा हुआ है वो तीसरी उंगली पर जाकर के मेरा आ रहा है। तो यहाँ पर आपको नंबर मानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्टली आप हर जितने भी अल्फ़ाबेट लिखे हुए हैं चेक कर सकते हो एक बार को, और फिर यहाँ पर आकर के आई से मुझे यहाँ पर जा, जाना है तो आप तीसरे नंबर पे जो आएगा आई जे के एल, तीसरे पे एल आया, ठीक है, जे के एल एम, फिर एम आएगा, ठीक है, तो एम लिख देंगे यहाँ पर, एल एम एन, फिर एन के बाद इसमें एन में तीन ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा एम एन ओ पी, तो इस तरह से आप कर लेंगे, ठीक है। तो L M P, L M P कहाँ पर है, N O P Q, sorry Q आएगा यहाँ पर, तीसरे नंबर तीन ऐड करेंगे तो क्यू आएगा, ये ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। तो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कि किस तरह से आप कर सकते हैं। आपको ऐसा नहीं करना हर क्वेश्चन में कि आप यहाँ पर तीन माने, फिर चार, फिर ये आठ, फिर यहाँ पर हर आ, आ, मतलब अल्फ़ाबेट की आप स्थान लिखिए और फिर आप अप्रोच लगाए, तो ऐसा काफ़ी टाइम लग जाएगा। डायरेक्ट आप सॉल्व करें, ठीक है। उंगलियों पे आप ऐड करके देखें कि ये कौन से आ, मतलब कितने मैंने ऐड किया तब जाके आया ये, ठीक है, कितनी बार मैंने गिना तब जाके ऐड आया, मतलब ये एफ बना, सी से एफ कितनी कितनी बार गिनने पर बना। तो इस तरह से आप फिर ये डी को चेक करेंगे, मतलब तीसरी संख्या जो होगी, फिर इसको चेक करेंगे, तो इस तरह से आप सोल्व कर सकते हो ईजिली। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर, ये लिखा हुआ है, यहाँ पर भी आपको बताना है जल्दी से फटाफट से उंगलियों पे ऐड करके आप बता सकते हो, मेरे से भी पहले अप्रोच लगा सकते हो, आंसर आप आ, मतलब ला सकते हो मुझसे भी पहले, मेरे सोल्व करने से पहले ईजिली। जल्दी से आपको आंसर बताना है क्या आएगा। देखिए इसमें तीन तीन को ऐड किया गया था, यहाँ पर आप जब ए से ई पर जाएंगे, एक तरीका तो वही है कि आप ए ए एक नंबर होता है, ये पाँच होता है, ठीक है, I nine होता है, कि कितना ऐड हो गया, एक से पाँच पे गए चार ऐड हो गया, पाँच से नौ पे गए चार ऐड हो गया। तो इस तरह से प्रत्येक अल्फ़ाबेट में चार चार ऐड करके हमारा अगला वाला अल्फ़ाबेट बनाया गया है। उसी तरह से यहाँ पर भी हम चार में चार चार को ऐड करेंगे तो हमारा जो आंसर हो जाएगा M R S, M R S, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इस तरह के क्वेश्चंस भी हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं और ये चार से पाँच क्वेश्चन होते हैं ऐसे, तो ये आपको आना ज़रूरी है, ठीक है। चार से पाँच क्वेश्चन होते हैं और इनको आपको सोल्व करना आना ज़रूरी है। और मैं एक अलग से जो reasoning की मतलब एक अलग से सीरीज़ बना दूंगा जिसमें मैं प्रत्येक टॉपिक को सोल्व कराऊंगा, उसको करने का तरीका बताऊंगा और उसकी सेपरेट प्रैक्टिस यानी सिंगल टॉपिक, जैसे ये वाला टॉपिक है तो इसके इसको सोल्व करा करके मतलब आ, मतलब किस तरह से सोल्व करना है ये बता करके, इसका तरीका बता के फिर मैं काफ़ी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा जिससे आपको टॉपिक वाइज अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। ओके, तो इसमें कहा गया है कि जो अल्फ़ाबेट होते हैं उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सोल्व करना है और पूछा गया कि प्रथम स्थान पर कौन सा शब्द यहाँ पर आने वाला है, तो पहले नंबर पे कौन सा आएगा ये पूछा गया है। तो इसको मैं डायरेक्ट आपको सोल्व करके बताता हूँ। और अगर आपको इस तरह के क्वेश्चन को जल्दी सोल्व करना नहीं आता तो आप कमेंट करके बता सकते हैं और मैं टॉपिक वाइज जो है वीडियो बना दूंगा। देखिए इसमें हमें रैंक के हिसाब से बताना है, अल्फ़ाबेट में जो रैंक होती है, जैसे ए पहले नंबर पे आता है, बी दूसरे पे, तो उसी तरह से बताना है कि अगर मैं पूरा शब्द वर्ड, अगर मुझे देखिए चार ऐसे लिखे हुए होते ए सी जी एच, इस तरह से लिखा हुआ होता सिंगल अल्फ़ाबेट चार ऑप्शन में, तो ईजिली हम बता सकते थे कि पहले नंबर पर क्या आता है ए, ठीक है। तो ए सबसे पहले आता है तो पहले नंबर पे ए हुआ, फिर दूसरे पे आ जाएगा ये सी, फिर ठीक है तीसरे पे जी, फिर चौथे पे एच। तो ईजिली हम बता सकते थे जब सिंगल अल्फ़ाबेट होता, लेकिन यहाँ पर सिंगल नहीं है, यहाँ पर काफ़ी सारे अल्फ़ाबेट से एक वर्ड बना करके दिया गया है। तो इसको हमें कैसे सॉल्व करना है ये हम देखते हैं। इस तरह के क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आपको एक एक करके वर्ड को देख, अल्फ़ाबेट को देखना है। स्टार्टिंग वाला देखते हैं सबसे स्टार्टिंग में। तो सबसे स्टार्टिंग में लिखा हुआ है इसमें ए, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है और यहाँ पर भी ए है। तो अभी हमें जो स्टार्टिंग वाला अल्फ़ाबेट है उससे पता नहीं चलेगा कि कौन सा पहले नंबर पे आएगा और कौन सा दूसरे पे आएगा। फिलहाल तो हमें पहले नंबर पे बताना है, ठीक है। तो अभी नहीं पता चला क्योंकि सब में ए ए यहाँ पर दिया गया है। फिर यहाँ चेक करते हैं एन, यहाँ पर एन है, यहाँ भी एन है, लेकिन यहाँ पर एस है। तो अब मुझे पता चल गया। अब मुझे बताइए पहले एन आता है या एस आता है? ऑब्वियसली बात है पहले एन आता है, तो यानी कि ये तो हो गया हमारा सबसे लास्ट में, फोर्थ नंबर पे जाएगा ये। मैं पूरा सॉल्व करके बता रहा हूँ क्योंकि कभी-कभी इनका क्रम भी पूछ लेते हैं कि पहले दूसरे तीसरे, मतलब इनका क्रम लगाने के लिए भी पूछ लेते हैं, तो इसलिए यहाँ पर आ जाएगा चौथे नंबर पर। मैं चारों को बता रहा हूँ आपको। अब हम अगला अल्फ़ाबेट चेक करते हैं, चूँकि यहाँ पर एन एन है तो ये तो अभी वही बराबर है तीनों। अब यहाँ पर तीसरे पे के दिया हुआ है, यहाँ जी दिया हुआ है और यहाँ पर टी दिया हुआ है। अब के, जी और टी में पहले कौन आता है और बाद में कौन आता है ये आपको बताना है। तो हमें पता है टी जो है सबसे लास्ट में आता है, मतलब इन तीनों में, तो ये हो जाएगा हमारा तीसरे नंबर पर क्योंकि लास्ट में है तो ये तीसरे नंबर पर हो जाएगा, क्योंकि चौथे नंबर पर तो ये आ गया, अब ये तीसरे पर हो जाएगा क्योंकि ये इन तीनों में सबसे लास्ट में आता है टी। अब के और जी में आपको पता करना है कि पहला कौन सा आता है फिर बाद में कौन सा आता है। तो जी जो है पहले आता है के से, के जो है जी के बाद आता है, तो ऑब्वियसली बात है ये दूसरे पे आ जाएगा और ये आ जाएगा हमारा पहले पे। समझ में आया? ठीक है, इस तरह से आप सोल्व करते हैं। तो पहले पे ये आ जाएगा, दूसरे पे ये, तीसरे पे ये और चौथे नंबर पर आ जाएगा हमारा ये। तो हमसे पूछा गया है कि प्रथम स्थान पर कौन सा आएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, एंगर। तो इस तरह से आपको सोल्व करना है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा अगर आपने कभी नहीं पढ़ा हो तो। एक अलग से मैं टॉपिक आपको बना, देखिए यहाँ पर क्रम पूछा गया है, जैसे भी मैंने आपको सोल्व करके बताया है ऊपर, सेम यहाँ पर क्रम पूछा गया है, तो इस, इसको भी हम वैसे ही सोल्व करेंगे। चलिए इसमें हमारा पूछा गया है कि शब्दकोश के अनुसार क्रम, मतलब क्रम में लिखे, यानी जो अल्फ़ाबेट होता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर लिखना है। तो जल्दी फटाफट से हम सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले स्टार्टिंग का अल्फ़ाबेट देखेंगे, यहाँ एल है, एल है, एल है, यहाँ भी एल है, यहाँ भी एल है। तो इससे हमें कोई पता नहीं चल रहा कि कौन सा पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट, यहाँ आई है, यहाँ ओ है, यहाँ पर ए है, यहाँ भी ए है और यहाँ क्या है ओ। तो हमें पता है इन, भाई फटाफट से आपको देख लेना है कि कौन सा पहले आ रहा है। तो सबसे पहले ए आता है, बिल्कुल इन दोनों को उठाएंगे, यानी पहले पे या तो ये होगा या फिर ये होगा, इन दोनों में से होगा। तो सबसे पहले हम इन दोनों को चेक करेंगे। यहाँ तीसरे नंबर पे एस है, यहाँ एम है, तो ऑब्वियसली बात है एस एम के बाद आता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा पहले नंबर पर और ये हो जाएगा दूसरे नंबर पर, ठीक है। अब बचे तीन ये, तो तीन यहाँ पर हमने चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर आई था, यहाँ ओ है और यहाँ पर भी ओ है, तो ऑब्वियसली बात है आई पहले आता है, तो ये हो जाएगा तीसरे नंबर पर। अब इसमें और इसमें हमें देखना है, तीसरा ओ यहाँ पर सेम हो गया। यहाँ तीसरा अल्फ़ाबेट देखेंगे तो एन है, यहाँ पर एस है, तो एन पहले आता है या एस, ऑब्वियसली बात है एन पहले आता है, तो ये फोर्थ नंबर पे जाएगा और ये एस बाद में आता है तो यह जाएगा लास्ट में, यानी फाइव नंबर पर। तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले आएगा फोर्थ, ये वाला फोर्थ नंबर पर है, फिर उसके बाद तीसरे नंबर का आएगा, फिर उसके बाद पहले नंबर का आएगा, पहले जो नंबर दिया हुआ है, फिर उसके बाद चौथा, चौथा कहाँ पर है, ये दूसरे नंबर पर है तो दो आएगा, और पांचवा है पांचवें नंबर पर, ठीक है। तो ये बनेगा इकतालीस बारह पाँच। तो ये, ये कौन से ऑप्शन में इकतालीस बारह पाँच, ऑप्शन नंबर ए इकतालीस, सॉरी तैंतालीस बारह पाँच, तैंतालीस बारह और पाँच, ऑप्शन नंबर ए, नाइन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है और ये ज़्यादा टफ नहीं होते, इजी होते हैं, ठीक है। आपको बस प्रैक्टिस की ज़रूरत है। चलिए और यहाँ पर दिए गए हैं फिर से, इसमें आपको बताना है अंतिम स्थान पर, ठीक है। तो मैं अब क्वेश्चन को हटा रहा हूँ, ऑप्शन आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें आपको अंतिम स्थान पे बताना है, तो फटाफट से देख लेते हैं। पहला ओ है, यहाँ ओ है, यहाँ भी ओ है, यहाँ ओ है, यहाँ पर भी ओ है, ठीक है। इससे बात नहीं बन रही, चारों बराबर है। अब देखते हैं यहाँ एन डब्ल्यू, एम, एस और एक्स। सबसे पहले देखिए क्या आएगा इन इन में से जो मैंने अभी बताए है, सबसे पहले आएगा एन, ठीक है, सॉरी सबसे पहले आएगा एम, तो ये पहले स्थान पर हो जाएगा, फिर एन आएगा तो ये दूसरे स्थान पर हो जाएगा, और डब्ल्यू, एस और एक्स, तो ये हो जाएगा आपका भाई डब्ल्यू, एक्स और एस में एस पहले आता है तो ये तीसरे नंबर पे हो जाएगा, और डब्ल्यू और एक्स में डब्ल्यू पहले आता है तो ये हो जाएगा फोर्थ नंबर पर, ठीक है, ये फोर्थ नंबर पर हो जाएगा, और ये हो जाएगा फाइव नंबर पर, यानी ऑप्शन नंबर भाई सबसे लास्ट में कौन सा आया है, पाँचवें नंबर पर पाँचवा, तो ये हो जाएगा ऑक्सफोर्ड, यानी ऑप्शन नंबर सी, तो ऑक्सफोर्ड हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है, सेम क्वेश्चन है, फिर से उसी टाइप का क्वेश्चन है ये। इसमें आपको क्रम बताना है, किस तरह से आप इसको क्रम में लगाएंगे, ठीक है, अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग ही बताना है, ओके। चलिए यहाँ पर के है, यहाँ भी के है, यहाँ भी के है, यहाँ भी के है, यहाँ भी के है, इससे बात नहीं बन रही, फिर अगला चेक करेंगे, I R A और ए और ए, ठीक है, क्रम में लगाना है तो सबसे पहले भाई यहाँ पे आर है, यहाँ आई है, तो ऑब्वियसली बात है I R ये तो ए के बाद में ही आते हैं, और I R में भी लास्ट में कौन सा आता है, आर, तो ये हो जाएगा सबसे लास्ट में। ये पांच ऑप्शन है तो ये पाँच हो जाएगा, और ये हो जाएगा फोर्थ, फोर्थ नंबर पर, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं पहला दूसरा कौन सा रहेगा, यहाँ आर है, यहाँ पर आई है, ये एन है, तो ऑब्वियसली बात है आई वाला जो है पहले आएगा, ठीक है। अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा तो मैं अलग से टॉपिक बना दूंगा, उसमें आप इजीली समझ सकते हो। अभी यहाँ पर मैं थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूँ तो इतना अच्छे से नहीं समझा पा रहा, ठीक है। और ठीक है, अब ये आ गया पहले नंबर पर। अब इसमें देखना है दूसरे और तीसरे पे कौन सा आएगा। यहाँ एन है, यहाँ पर आर है, तो आर और एन में पहले कौन सा आता है, एन, तो ये दूसरे नंबर पर आ जाएगा, एन बाद में आता है तो ये हो जाएगा तीसरे नंबर पर, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है। अब यहाँ पर देखते हैं पहले नंबर पर है फोर्थ, पहले नंबर पर कौन सा है, फोर्थ, तो ये हो जाएगा स्टार्टिंग में लिखूंगा फोर, स्टार्टिंग में क्या आ जाएगा फोर, फिर उसके बाद दूसरा, दूसरा नंबर पर है, ठीक है, तीसरा पाँचवें नंबर पर है, और चौथा पहले नंबर पर है, और पांचवा जो है आपका तीसरे नंबर पर है, ठीक है। तो हो जाएगा बयालीस इक्यावन तीन, बयालीस इक्यावन तीन, option number A is the right answer, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब फटाफट से सॉल्व करते हैं। चलिए अब इसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। इसमें चारों में डिफरेंट बताना है कौन सा रहेगा डिफरेंट। ओके, सबसे पहले देखिए, अगर मैं यहाँ पर पहले ऑप्शन चेक करूँ तो नौ की गुणा दस से कर दो। देखिए कोई भी तरीका हो सकता है सॉल्व करने का, ज़रूरी नहीं कि आप इसी तरह से करो जैसे मैं बता रहा हूँ, आप दूसरे तरह से भी कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपको आ, मतलब आपके दिमाग में आए आप उस तरह से कर सकते हो। नौ के बाद दस आता है तो दस की मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी हो गया। छः के बाद सात आता है तो सात की करेंगे तो बयालीस हो गया, ठीक है। और यहाँ पर पाँच की छः से करेंगे तो थर्टी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जब चार की हम पाँच से करनी चाहिए थी तो आना चाहिए था हमारा बीस, पाँच चौक बीस, लेकिन दिया हुआ है छत्तीस, तो ये हो जाएगा different, option number D, D इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, थर्ड थ्री मतलब तीन से अट्ठाईस, फिर दो से नाइन, चार से पैंसठ, पाँच से पच्चीस, कैसे बना जल्दी से फटाफट से। देखिए reasoning सॉल्व करने के लिए आपको क्यूब लगभग पंद्रह से बीस तक आपको क्यूब याद होने चाहिए और ट्वेंटी फाइव मतलब पच्चीस तक तक आपको स्क्वायर याद होनी चाहिए, ठीक है, जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो देखिए तीन या नौ मतलब इसका क्यूब करूँगा तो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन और प्लस एक ऐड कर दिया गया है यहाँ पर। पाँच का क्यूब करूँगा तो यहाँ पर भाई पाँच का क्यूब करूँगा एक सौ पच्चीस, माइनस के एक ऐड कर दिया गया, माइनस कर दिया गया यहाँ पर। दो का क्यूब करूँगा आठ, कितना हो जाएगा आठ, माइनस के एक ऐड कर दिया गया, सॉरी प्लस के वन ऐड कर दिया गया यहाँ पर, तो नाइन हो गया। अब देखिए चार चौंसठ, चौंसठ हो जाएगा यहाँ पर प्लस वन, ठीक है। अब हमें क्या दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ भी प्लस वन, यहाँ भी प्लस वन और यहाँ भी प्लस वन, लेकिन यहाँ पर माइनस किया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्यूब करके प्लस वन ऐड किया गया है तीनों ऑप्शन में, लेकिन यहाँ पर माइनस के वन वन किया गया है, तो इसलिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपको बताना है सबसे डिफरेंट कौन सा है, ठीक है, सबसे अलग वाला आपको बताना है कौन सा है, जल्दी से फटाफट। देखिए ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। क्यों? क्योंकि अगर इसमें आप देखोगे तो सब में दो दो का डिफरेंट है, देख सकते हैं आप, दो दो का डिफरेंट है, यहाँ भी दो का डिफरेंट है। लेकिन यहाँ पर अगर देखेंगे तीसरे जो फोर्थ ऑप्शन है इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर दो का डिफरेंट नहीं है, यहाँ पर दो का डिफरेंट नहीं है। देखिए यहाँ पर टी से वी बनाने के लिए प्लस दो, चलो मान लीजिए यहाँ पर दो का डिफरेंट है, लेकिन यहाँ पर वी से जब वाई पे पहुँचेंगे तो यहाँ पर तीन का डिफरेंट आएगा। तो इस तरह से ये वाला आंसर जो हो जाएगा हमारा, यानी ये जो ऑप्शन है वो डिफरेंट हो जाएगा इन तीनों ऑप्शन से, क्योंकि यहाँ पर भी दो है, यहाँ भी दो, मतलब इनमें तीनों में दो दो का डिफरेंट है, लेकिन यहाँ पर एक में दो है, एक में क्या है, तीन है, तो इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह।
इसमें आपको बताना है क्या आंसर रहेगा, जल्दी से। चलिए देखिए इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। कैसे रहेगा? अगर यहाँ पे मैं चेक करूँ, फिर से डिफरेंट वाला मैटर है, यहाँ पर अगर मैं चेक करूँ तो देखिए जी से जी में और जे के बीच में तीन का डिफरेंट है। जे से एच में अगर मैं जाऊँगा तो यहाँ पर प्लस के दो, ठीक है, मतलब जे से सॉरी माइनस के दो हो रहे हैं, यानी यहाँ पर भी दो का डिफरेंट है। और यहाँ कितने का है? एक का, यानी पहले में दो, तीन का, फिर दो का, फिर एक का। यहाँ भी चेक करेंगे तो पहले तीन का, फिर दो का, फिर एक का। यहाँ पर भी ऐसा ही है, डिफरेंट की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, यहाँ तीन का या फिर दो का फिर एक का, तो इस तरह से तीन दो एक, तीन दो एक, चाहे वो जुड़ रहे हो या फिर माइनस हो रहा हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। हमें केवल यहाँ पर डिफरेंट दिख रहा है कि पहले तीन का, फिर दो का, फिर एक का। ये तीनों ऑप्शन में अप्लाई हो रहा है। लेकिन अगर मैं फोर्थ ऑप्शन की बात करूँ तो ये चीज़ फोर्थ में अप्लाई नहीं हो रही है। फोर्थ में आएगा पहले, देखिए यहाँ पर एक का डिफरेंट हो रहा है, फिर दो का, फिर एक का, तो इस तरह से ये अलग हो जाएगा इन तीनों ऑप्शन से, तो इसलिए आंसर हमारा हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं, जल्दी से आप इसका आंसर बताना है। इसमें भी आपको डिफरेंट बताना है कौन सा अलग रहेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कैसे? देखिए हैंगर जो होता है इसमें हवाई जहाज़ खड़े करने का स्थान है, यार्ड ट्रेन खड़ी करने का स्थान है, स्थान है, ठीक है, डिपो बस खड़े करने का स्थान है। लेकिन यहाँ पर उल्टा दिया गया है, स्कूटर क्या गैराज खड़ा कर होता है स्कूटर में? नहीं, गैराज में स्कूटर खड़ा होता है, ठीक है। अगर ये यहाँ पर गैराज लिखा हुआ होता और यहाँ स्कूटर होता तब तो ठीक था, इनके अकॉर्डिंग इनकी तरह सेम हो जाता, लेकिन यहाँ पर उल्टा लिखा गया है, पहले स्कूटर लिखा गया है फिर उसके बाद गैराज, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर डिफरेंट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए सेवनटीन देखते हैं, इसमें भी आपको डिफरेंट बताना है कौन सा डिफरेंट रहेगा। तो देखिए इस तरह के जब हम क्वेश्चन को करते हैं तो ये आपकी प्रैक्टिस से ही आपकी नॉलेज बढ़ती है इस तरह को क्वेश्चन को, इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं उनको सॉल्व करने की। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करें तो काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको। इसमें आपको बताना है क्या होगा। देखिए घर में क्या होता है, कमरा होता है, गाड़ी में क्या होता है, इंजन होता है, बिल्कुल ये भी मिल रहा है। पुस्तक में कागज़ होते हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन क्या भूख में भोजन होता है, बिल्कुल ये गलत बात है, तो ये अलग हो जाएगा। गलत बात, गलत और सही से हमें मतलब नहीं है, हमें इन तीनों के अकॉर्डिंग देखना है कि इन ये तीनों सेम हो रहे और फोर्थ अलग हो रहा है, तो बिल्कुल ये अलग ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। सही और गलत हमें नहीं देखना है, बस हमें अलग देखना है कि चार में से कौन सा आपको एक ऐसा ऑप्शन है जो अलग दिख रहा है, ठीक है।
तो इसी के आधार आधार पर क्या हो जाएगा? Option number D right answer. चलिए आगे देखते हैं। पेट्रोल, कोयला, वायु और प्राकृतिक गैस, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? जो पेट्रोल, कोयला और प्राकृतिक गैस है ये क्या है? सब जैविक है, मतलब ईंधन के रूप में काम करते हैं, जैविक ईंधन के रूप में। बट वायु जो है ये जैविक ईंधन नहीं है। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? सी हो जाएगा। ठीक है, आपको पता होगा पेट्रोल, कोयला, प्राकृतिक गैस क्या है, ये सब जैविक ईंधन। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक मिनट। चलिए अब फिर से आपको ये अनुपात समानुपात में जो क्वेश्चन दिए हुए हैं ये बताने हैं। इस तरह से भी आपके लगभग काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ नाइनटीन पे 110 से ये बना है आपका, और इससे क्या बनेगा? देखिए सिंपल सी बात है, 11 अगर आप देखोगे तो 11 का वर्ग होता है 121, तो इसी प्रकार से हमें 17 का 121 11 का वर्ग करके प्लस, मतलब इन पूरी संख्या का हमें वर्ग करेंगे तो ये आ जाएगा, और इस पूरी संख्या का वर्ग करेंगे तो 17 का कितना होता है दो सौ नवासी प्लस के दो जीरो, दो सौ नवासी प्लस के दो जीरो, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर आपको बताना है क्या रहेगा आंसर, जल्दी से फटाफट आंसर क्या रहेगा। देखिए आठ का अगर वर्ग करेंगे और माइनस के वन करेंगे तो तिरसठ आ जाएगा। उसी प्रकार से नौ का वर्ग करेंगे, नौ नम इक्यासी और माइनस के कितना हो जाएगा अस्सी, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर बताना है आपको इक्कीस में क्या रहेगा, जल्दी से। का इजी क्वेश्चन है लेकिन आपको थोड़ा सा इसमें आ, मतलब जल्दी से फटाफट से लॉजिक लगाइए क्या रहेगा। ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, देखने में टफ लग रहा होगा लेकिन बहुत इजी है। कैसे? दो का वर्ग कितना होता है चार, तीन का वर्ग कितना होता है नौ, छः का कितना होता है छत्तीस। तो यानी जो संख्या दी हुई है दो तीन छः इनका वर्ग कर दिया गया है। उसी प्रकार से मैं यहाँ पर कर दूंगा, स्टार्टिंग में सात है, सात सत्ते उनचास, दो दूनी चार और चार चौक सोलह, उनचास चार सौ सोलह, उनचास चार सौ सोलह, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ये कोई टफ क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास, चलिए नेक्स्ट है, इसमें आपको बताना है यहाँ पर क्या आएगा भाई। इससे अगर ये बना है उसी प्रकार से इससे क्या बनेगा। ठीक है, सेम अप्रोच आपको लगानी है, कैसे आपको करना है। ठीक है, देखिए सबसे पहले अगर एस से हमें क्यू बनाना है तो माइनस के यहाँ पर दो किए गए हैं, फिर प्लस के दो किए गए हैं, फिर माइनस के दो किए गए हैं, फिर प्लस के दो किए गए हैं, ठीक है। इस तरह से आपको ये जो है अगले वाली जो संख्या बनी है, पहले माइनस के दो, फिर प्लस के दो, फिर माइनस के दो, फिर प्लस के दो, इस तरह से किया गया है। तो यहाँ पर भी सेम करेंगे, पहले क्या हुआ माइनस के दो, तो माइनस के दो करेंगे, भाई डी में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा बी, तो इस तरह से आपको करना है। फिर प्लस के दो करेंगे, फिर माइनस के दो, फिर प्लस के दो, इस तरह से आपको करना है और आपका आंसर हो जाएगा option number V W L G. V W L G कौन से ऑप्शन में है, V W L G option number A, इस तरह से आपका हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है भाई, इससे अगर ये बना है तो इससे क्या बनेगा ये आपको बताना है जल्दी से फटाफट से। देखिए सबसे स्टार्टिंग में ऐड किया गया वन, फिर उसके बाद टू, फिर थ्री, फिर इसमें टू ऐड कर दिया, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, फिर सिक्स, इस तरह से यहाँ पर ये वाली संख्या हमारी बन गई। तो उसी प्रकार से हमें इसमें भी ऐड करना है, पहले वन को ऐड करेंगे यहाँ पर, फिर दो को, फिर तीन को, फिर चार को, फिर पाँच को, इस तरह से ऐड करते हुए जाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा जी के जी के ओ जी के ओ पी जे जे, ठीक है। इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट है सेम यहाँ पर भी आपको बताना है भाई, इससे अगर ये बना है तो इससे क्या बनेगा। ओके, जल्दी से आपको बताना है कि इससे क्या बनेगा। तो इसमें क्या अप्रोच लगाई गई है, ये थोड़ा सा टफ हो सकता है आपके लिए, ठीक है, लेकिन ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत इजी है ये भी। देखिए यहाँ पर क्या किया गया है, बी से वाई कैसे बन सकता है, ये इस तरह से आपको सोल्व करना है कि सी से एक्स कैसे बन सकता है, ये आपको तरीका लगाना है। एफ से यू कैसे बन सकता है, इस तरह से आपको सोल्व करना है, ठीक है। तो अगर मैं बी को देखूं और वाई को कंपेयर करूं तो मुझे तुरंत पता होना चाहिए कि बी जो वी है या जो वाई है वो बी का विपरीत है। यानी अगर मैं देखूं कि वी का विपरीत क्या है वाई, या फिर वाई का विपरीत क्या है बी। इसी प्रकार सी का विपरीत क्या है एक्स, ठीक है। विपरीत तो आप जानते होंगे किस तरह से सोल्व करते हैं, जैसे ए का जेड होता है, मतलब जो स्टार्टिंग में है और लास्ट वाला एक दूसरे के विपरीत होते हैं। फिर जो सेकंड लास्ट पे है बी और सेकंड सॉरी सेकंड नंबर पर है वी बी और सेकंड लास्ट वाला जो है इसका विपरीत होगा, तो सेकंड लास्ट क्या होता है वाई, ठीक है। तो इस प्रकार से आप जो है अपोजिट होता है, ठीक है। तो ये एक दूसरे के क्या है विपरीत है, तो यहाँ भी हमें एक दूसरे के अपोजिट ही बताना है। तो क्या हो जाएगा N Z T P W, ठीक है। अगर आप सोल्व करोगे तो क्या आएगा N Z T P W, option number B, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो अल्फ़ाबेट में आपको काफ़ी सारी चीज़ें आनी चाहिए। पहली चीज़ ये देखिए, अल्फ़ाबेट में आपको जो उनके स्थान होते हैं, जो अल्फ़ाबेट होते हैं, उनके स्थान आपको आने चाहिए। जैसे ए एक नंबर पे, जे टेन पर, ओ पंद्रह पर, क्यू सत्रह, आर अठारह, एस उन्नीस, ये एकदम से आपको पता होना चाहिए अल्फ़ाबेट को देखते ही, ठीक है। दूसरी बात, आपको कौन सा अल्फ़ाबेट किसके विपरीत है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से आपको इतनी बातें पता होनी चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, भाई बटुआ, पैसे, बटुआ और पैसों का जो कनेक्शन है वही अलमारी का और यहाँ पर जो आने वाली चीज़ का है वो आपको बताना होगा। ठीक है, बटुआ क्या होता है? पर्स को बोलते हैं बटुआ। तो पर्स में पैसे रखे जाते हैं, ठीक है। तो अलमारी में क्या रखा जाता है? कपड़े। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। यहाँ भी आपको बताना है भाई पूरब और पश्चिम, पश्चिम में क्या डिफरेंट है। हमें पता चल रहा है कि एक दूसरे की क्या है, विपरीत है। तो उसी प्रकार से उत्तर पूर्व, देखिए ये होता नहीं क्या, यहाँ पर क्या होता है, इधर पूर्व, इधर पश्चिम, इधर उत्तर और इधर क्या होता है, दक्षिण। तो भाई पश्चिम और पूरब क्या है, एक दूसरे के विपरीत है। यानी यहाँ पर अगर कोई पॉइंट है, मैं खड़ा हूँ, तो अगर मैं इधर को जाऊँगा तो ये क्या हो जाएगा भाई, एक इधर है और एक इधर है, तो एक दूसरे के विपरीत नहीं हो गए क्या? एक, एक बंदा इधर को जा रहा है, एक इधर को जाएगा, तो एक दूसरे के विपरीत हो गए ना। यानी पश्चिम और पूरब एक दूसरे के क्या है, विपरीत है। उसी प्रकार उत्तर और दक्षिण एक दूसरे के विपरीत होते हैं। अब यहाँ पर उत्तर पूर्व की बात करी है तो उत्तर पूर्व कौन सा होगा, ये वाला, ठीक है, ये वाला स्थान जो होगा उत्तर पूर्व का होगा। चूँकि यहाँ पर उत्तर और पूर्व के बीच में है तो उत्तर पूर्व ये होगा। तो इसके विपरीत हमें बताना है तो हो जाएगा पश्चिम और ये क्या हो जाएगा, दक्षिण, ठीक है। ये जो स्थान है वो पश्चिम दक्षिण या फिर दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम या पश्चिम दक्षिण कहाँ पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इस तरह से आपको करना है भाई। पूरब का उल्टा पश्चिम होता है तो उत्तर पूर्व का उल्टा भी तो यहाँ, यहाँ पर भी तो उल्टा बताना पड़ेगा, तो इसका उल्टा हो जाएगा दक्षिण पश्चिम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बैडमिंटन, शटल, क्रिकेट क्या? बैडमिंटन जो खेल होता है वो शटल से खेला जाता है, ठीक है। तो क्रिकेट खेला जाता है गेंद से, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है। तो इसमें थोड़ी बहुत जनरल जो नॉलेज होती है वो भी काम आती है। अब अगला क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट है, देखिए बीच बीच में यहाँ पर साइन दिए हुए हैं, अल्फ़ाबेट दिया हुआ है, तो इसमें आपको एल और एक यहाँ पर भी एल ए है, यहाँ भी एल ए है, इसमें भी, मतलब तीनों जगह पर एल और ए दिया हुआ है। तो इसमें एल और ए के स्थान पर आपको क्या लगाए, मतलब इसको क्या माने जो हमारा जो ये सोल्व हो जाए और सोल्व होने के बाद हमारा 41 आ जाए, ठीक है। इसको सोल्व करने के बाद 41 आ जाए और इसको सोल्व करने के बाद आ जाए 54। तो ऐसी कौन सी हम चीज़ माने यहाँ पर एल और ए के स्थान पर ताकि ये समीकरण हमारी सोल्व हो जाए। जल्दी से फटाफट से आपको बताना है और उसी प्रकार फिर हमें सोल्व करके यहाँ पर बताना है कि इस समीकरण को सोल्व करके क्या आएगा, ठीक है। जल्दी से आपको फटाफट से बताना है कि यहाँ पर क्या माना जाए, ठीक है। देखिए एल को यहाँ पर मुझे मानना पड़ेगा मल्टीपल, एल को क्या मानना पड़ेगा, एल को यहाँ पर मल्टीपल नहीं, एल को हमें प्लस का साइन यहाँ पर मानना पड़ेगा और ए को मल्टीपल का। तो आप चेक कर सकते हैं, जैसे सात चौक अट्ठाईस और अट्ठाईस में जब मैं तेरह ऐड करूँगा तो फोर्टी वन, ठीक है। यानी ये जो चीज़ है वो ऐसे आ जाएगी थर्टी, और एल को मुझे क्या करना पड़ेगा, प्लस मानना पड़ेगा, फिर उसके बाद फोर है और ए को मल्टीपल सॉरी मल्टीप्लाई कर देंगे ए की जगह, और यहाँ पर सेवन लिखा हुआ है। तो सबसे पहले मल्टीप्लाई होगी सात चौक अट्ठाईस और अट्ठाईस में जब तेरह ऐड करूँगा तो आ जाएगा हमारा फोर्टी वन। तो इस तरह से ये जो हमने माना है वो बिल्कुल सही है। उसी तरह से हम यहाँ पर लिखेंगे भाई ये प्लस का हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई, तो नौ तिया सत्ताईस और बारह कितने होते हैं उनतालीस, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो थर्टी नाइन आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपको बताना है, चलिए इस क्वेश्चन में आपको बताना है क्या आएगा। तो ये क्वेश्चन आप आ, कमेंट में सॉल्व करके बताना कि इसमें क्या आंसर रहेगा, ठीक है। अगला अगला देखते हैं क्वेश्चन, ये थोड़ा सा मुझे समझ में नहीं आया, ओके, और मैंने इस पे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया अभी, तो आप इसको सॉल्व करके अच्छे से दिमाग लगाइए और इसमें कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यार काफ़ी सारे क्वेश्चन देखिए, फिफ्टी क्वेश्चन को सॉल्व करके तब मैं आपको कराता हूँ, और कुछ क्वेश्चन समझ में नहीं आते, मतलब उसको समझना पड़ता है पहले आपको सॉल्व कराने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आप कमेंट करके आंसर बताना है। आगे है नेक्स्ट है हमारे पास, निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए अक्षर का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। ये क्वेश्चन भी आपको दो मिलेंगे, इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में दो या तीन क्वेश्चन तो पक्के आपको मिलने ही है। तो ये जो वर्ड लिखा हुआ है इसमें से ये जो ऑप्शन में दिए गए हैं चार वर्ड, कौन सा नहीं बनाया जा सकता, ठीक है भाई। ये जो अल्फ़ाबेट दिए गए हैं टी आर ए, ये आप वर्ड मत समझना, ये अल्फ़ाबेट के रूप में देखना है और इन अल्फ़ाबेट का यूज़ करके ऐसा कौन सा वर्ड है जो इन चारों ऑप्शन में नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी ट्रेड, क्योंकि ट्रेड में देखिए ई यहाँ पर है लेकिन इसमें कहीं पर भी ई नहीं है। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है भाई। चेक कर सकते हो आप एक बार को कि किस तरह से जो है ये चारों, ये तीनों बनाए जा सकते हैं और ये चौथा नहीं बनाया जा सकता है। चौथा क्यों नहीं बनाया जा सकता? क्योंकि यहाँ पर ई है और इसमें कहीं पर भी ई नहीं है, ठीक है। मैं ज़्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि वीडियो ऑलरेडी लॉन्ग हो रही है, ठीक है, तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी, फिर थोड़ी सी दिक्कत होगी। चलिए सेम क्वेश्चन है आपका, इसमें आपको बताना है कि भाई इससे नहीं बनाया जा सकता, कौन सा ऐसा वर्ड है जो नहीं बनाया जा सकता है। तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा है जो ऐसा नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी हैंग्स, ये नहीं बनाया जा सकता है क्योंकि यहाँ पर एस है और यहाँ कहीं भी एस नहीं है। तो इस तरह से आपको ये सॉल्व करना है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आपको सिलोगिज्म के क्वेश्चन मिलेंगे, दो क्वेश्चन आपको कथन निष्कर्ष के दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, जल्दी से मैं आपको सोल्व करके बता देता हूँ कि कुछ सफ़ेद पीले हैं, भाई कुछ सफ़ेद है, कुछ सफ़ेद ये कह रहा है कि पीले हैं, कुछ कुछ का मतलब है यहाँ पर थोड़ा सा हम लेंगे, ठीक है, ये वाला हिस्सा सफ़ेद का कुछ हिस्सा लेंगे तब जाकर होगा कि कुछ सफ़ेद पीले हैं। फिर उसने बोला सभी पीले नीले हैं, सभी पीले नीले अगर बोल रहा है तो हम इस तरह से बनाएंगे, ठीक है। तो सभी पीले क्या है, नीले हैं, तो ये हो जाएगा इस तरह से, इस तरह से हमारा डायग्राम बन जाएगा। अब आगे उसने पूछा है कुछ निष्कर्ष दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कौन सा निष्कर्ष सही है, ठीक है। तो कौन सा निष्कर्ष सही है ये आपको बताना है इस डायग्राम के अकॉर्डिंग, ठीक है। देखिए पहला है आपका कुछ नीले सफ़ेद हैं, कुछ नीले सफ़ेद हैं, बिल्कुल भाई नीले का जो आपका ये जो है ये कहाँ तक आ रहा है, यहाँ पर सफ़ेद में ऑब्वियसली इतना हिस्सा जो है वो आ रहा है, तो ऑब्वियसली बात, आ, बात है कि कुछ नीले सफ़ेद है। तो ऑप्शन नंबर जो मतलब निष्कर्ष है हमारा पहला वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि हाँ ये बात सही है। आगे देखते हैं, कोई हाथ नाक नहीं, एक मिनट एक मिनट, ऑप्शन जो पहला निष्कर्ष है वो सही हो जाएगा, ठीक है। अब पूछ रहा है कि कुछ पीले सफ़ेद हैं, भाई कुछ पीले सफ़ेद हैं, बिल्कुल यहाँ ये जो पीले का जो भाग है वो यहाँ पर आ रहा है सफ़ेद में इतना, तो इतना भाग तो आ रहा है ना, ठीक है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ये भी ठीक हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा पहला और दूसरा सही है, यानी दोनों निष्कर्ष सही है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है।
ऑप्शन नंबर डी, यानी निष्कर्ष एक और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, चलिए नेक्स्ट है हमारे पास, अगला है हमारे पास सभी कान हाथ है। भाई कान, सभी कान को बोला है कि ये हाथ है, ठीक है। फिर उसके बाद है कोई हाथ नाक नहीं है, कोई हाथ नाक नहीं है, तो हाथ का और नाक का कोई कनेक्शन नहीं है, तो इसलिए मैं इसको अलग लिख लेता हूँ, ठीक है। इसमें आपस में कोई भी कनेक्शन नहीं है, यानी ये आपस में टच नहीं होंगे, इससे मैंने दूर लिख दिया है, ठीक है। अब निष्कर्ष क्या बोल रहा है उस तरह से उस आ, हम देखेंगे और आपका आंसर लगाएंगे। चलिए पहला है कोई नाक, सॉरी कोई कान नाक नहीं है, कोई कान नाक नहीं है, बिल्कुल जब कोई हाथ नाक नहीं है और हाथ के अंदर आ रहा है कान, तो बिल्कुल कोई कान नाक नहीं होगा। एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ बिल्कुल सही बात है, मतलब ये कि कोई कान नाक नहीं है, बिल्कुल सही बात है, यानी ये सही है हमारा। सभी नाक कान है, सभी नाक कान है, भाई नाक का और कान का कोई कनेक्शन नहीं है तो गलत हो जाएगा। कुछ हाथ नाक है, कुछ हाथ नाक है, बिल्कुल गलत हो जाएगा ये भी, क्योंकि हमने पहले ही बता दिया कि कोई आ, मतलब इसको मैंने हमने अलग लिखा हुआ है, ये एक दूसरे से टच नहीं कर रहे हैं, तो इसमें कोई भी संबंध नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा एक जो है निष्कर्ष सही है, यानी केवल एक, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास थर्टी फोर। चलिए अगला क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है अगर फ़ोन से ये चीज़ बन रही है तो उसी कोड भाषा में इससे क्या बनेगा। इस तरह से आपको बताना है जल्दी से कि इस तरह से क्या बनेगा। देखिए अगर मैं देखूँ यहाँ पर फ़ोन से ये कैसे बना, भाई पी में पहले एक ऐड किया गया, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, इस तरह से ऐड किया गया है नंबर, ठीक है। पी में एक ऐड करेंगे तो क्यू हो जाएगा, पी में वन ऐड करेंगे तो क्यू आ जाएगा, फिर एच में दो ऐड करेंगे तो जे, फिर ओ में तीन ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा आर, एन में चार ऐड करेंगे तो फिर आर, ई में पाँच ऐड करेंगे तो जे, ठीक है। तो इस तरह से हमने one two three four five करके ऐड किया है। सेम यहाँ पर प्रोसेस करेंगे तो इस तरह से यहाँ पर बनेगा। जब मैं इसमें ऐड करूँगा तो क्या बनेगा, Q C J I W, ठीक है, Q C J I W option number one, यानी ए इसका आंसर रहेगा। आगे देखते हैं, आगे है, चलिए नेक्स्ट हमें बताना है कि भाई रन से अगर ये फिफ्टी बन रहा है और बस लिखने से हमें ये वाला मिल रहा है, मतलब बस से हमें ये मिल रहा है, तो उसी प्रकार गन से जी यू एन से क्या बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है। देखिए अब यहाँ पर काम आएगा आपको जो मैंने आपको बताया था कि आपको इनकी जो स्थान है अल्फ़ाबेट का वो पता होना चाहिए, तभी आपको सोल्व कर पाएंगे ऐसे क्वेश्चन को, और नहीं पता होगा तो आप सोल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। भाई इससे अल्फ़ाबेट से हमें संख्या मिल रही है तो हमें इसका पता होना चाहिए ना कि इससे संख्या कैसे बन रही है। तो हमें पता है आर कितने नंबर पे होता है, आठ पर, यू इक्कीस पर, एन चौदह पर। तो अगर मैं इसको ऐड करके देखता हूँ, चार और एक पाँच, पाँच आठ पाँच तेरह का तीन और पाँच आठ पाँच तेरह, एक और दो तीन और एक चार, तैंतालीस, और प्लस यहाँ पर पचास बनाया। अभी चेक कर लेते हैं अगला वाला क्वेश्चन भी, ठीक है। एक मिनट एक मिनट, तीन और एक चार और एक पाँच, यहाँ पर फोर्टी थ्री, एक सेकेंड, तो यहाँ पर ऐड करेंगे तो हमारा आएगा फिफ्टी थ्री, ठीक है। फिफ्टी थ्री आया और उससे हमें पचास बना, माइनस के तीन ऐड करके पचास बना। उसी प्रकार जब हम इन तीनों को ऐड करेंगे तो आएगा फोर्टी टू, फिर माइनस तीन करेंगे तो आ जाएगा थर्टी नाइन, ठीक है। आप चेक कर सकते हो इस तरह से हमारा। फिर उसी प्रकार हम इसको ऐड करेंगे, भाई जी का सात होता है, फिर इक्कीस, फिर चौदह, ठीक है। सात इक्कीस चौदह कितने हो गए, चार और एक पाँच, सात और दोनों एक दस, एक सेकेंड, चार, सात और चार ग्यारह और एक बारह, ठीक है, और ये दो है तो ये हो जाएगा बत्तीस, और इसमें से तीन माइनस करेंगे तो हो जाएगा सॉरी सॉरी बयालीस, और तीन माइनस करेंगे तो हो जाएगा thirty nine. Option number C इसका आंसर आ जाएगा। थर्टी फाइव का आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको ये बॉक्स को फिल करना है कि यहाँ पर क्या आएगा आंसर, जल्दी से बताना है आपको यहाँ पर क्या आएगा। देखिए किसी तरह से भी आप अप्रोच लगा सकते हो, इस तरह से भी सॉल्व करके देखो, फिर इस तरह से सॉल्व करके देखो, कहीं ना कहीं आपको आंसर मिल जाएगा। तो इसमें क्या किया गया है, इसमें क्या किया गया है यहाँ पर जल्दी से बताना है आपको आंसर कि आंसर क्या आएगा। देखिए इसमें क्या क्या गया है, इसकी इसकी मल्टीप्लाई की गई है, तीन चौक बारह प्लस इसमें ऐड कर दिया गया है सिक्स, तीन चौक बारह और छः हो जाएगा अट्ठारह। उसी प्रकार यहाँ पर पाँच सॉरी दो अट्ठे सोलह और प्लस के पाँच इक्कीस, ठीक है। यहाँ पर करेंगे तीन सत्ते इक्कीस और एक बाईस, तो आ जाएगा बाईस, ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा ये। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे आपको बताना है क्या आएगा आंसर।
चलिए यहाँ आपको बताना है, देखिए इन दोनों के आधार पर यहाँ पर आप, यहाँ आपको बताना है जो अप्रोच यहाँ पर लगाई गई है वही यहाँ पर लगनी चाहिए। फिर इस प्रकार से आपको आंसर देना है कि यहाँ पर आंसर क्या रहेगा। चलिए जल्दी से, अगर मैं यहाँ पर जल्दी से बताना है आपको, देखिए इन चारों संख्या को ऐड करो आपस में, ठीक है, चारों संख्या को ऐड करके देखो, फिर यहाँ पे ऐड करके देखो, फिर यहाँ पर ऐड करना और जो भी हमें बचे यहाँ पर ऐड कर देना है। जैसे अगर मैं इसको ऐड करता हूँ तो आ जाएगा, ये टोटल हो जाएगा उन्नीस, ठीक है, इसको ऐड करता हूँ ये भी उन्नीस हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ भी हमें उन्नीस करना पड़ेगा ना इनका सबका योग, तो बारह और दो चौदह और तीन कितने होते हैं सत्रह, तो सत्रह करना मुझे उन्नीस है तो दो कम पड़ रहे हैं तो दो यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा भाई, तभी तो जाके ये हो जाए उन्नीस होगा, तो इस प्रकार से दो हमारा आंसर रहेगा, ठीक है। तो सबका ऐड क्या है उन्नीस उन्नीस है, तो यहाँ भी उन्नीस करना पड़ेगा, ठीक है, तो इस तरह से आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखिए ये वाला क्वेश्चन आप देखो, चलिए फटाफट से सॉल्व करते हैं इसको। इसमें आपको बीच में बताना है क्या आएगा, जल्दी से देखिए इसमें क्या क्या गया है, आपस में मल्टीप्लाई की गई है, चार या बारह और बारह सत्ते चौरासी, तो आ जाएगा आंसर बीच वाला। पाँच या पंद्रह और पंद्रह दूनी तीस, तो तीस बीच में आ गया। सात दूनी चौदह और चौदह पंजे सत्तर, ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी, यानी सेवेंटी आएगा यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यानी सत्तर, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे, यहाँ आपको बताना है, इसमें आपको बताना है क्या आएगा आंसर, इसमें आपको फिल करना है क्या आंसर आएगा, ठीक है, जल्दी से आप फिल करना है आपको कि इसमें क्या आंसर आएगा। देखिए इसमें क्या किया गया है भाई, ये जो है आपस में सब वर्ग की संख्या लिखी हुई है, ये एक का वर्ग है, ये दो का वर्ग है, ये तीन का वर्ग है, ये चार का, ये पाँच का, तो यहाँ पर छः का आएगा thirty six, option number A, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आगे बढ़ते हैं, डायरेक्शन वाला सवाल है, ठीक है, तो डायरेक्शन वाला सवाल है, चलिए इसको सोल्व करते हैं। सुमन उत्तर की ओर 50 किलोमीटर चलती है, तो सुमन है यहाँ पर खड़ी हुई है, उत्तर की ओर चलेगी मतलब ऊपर होता है उत्तर, तो पचास सॉरी पंद्रह किलोमीटर चलती है, तो पंद्रह किलोमीटर मैंने चला दिया इसको। फिर कहा कि दाएँ मुड़ती है, फिर दाएँ मतलब इधर, दाएँ होता है ये। फिर पंद्रह किलोमीटर चली तो यहाँ से पंद्रह किलोमीटर चली। फिर उसने कहा कि फिर से दाएँ मुड़ती है तो दाएँ मतलब कि कहाँ पर मुड़ेगी, नीचे की ओर। और फिर पंद्रह किलोमीटर चलती है तो नीचे की ओर चली वो पंद्रह किलोमीटर, तो ये पंद्रह हो गया। अब वह अपने आरंभिक बिंदु से किस दिशा में है भाई, अब यहाँ पर पहुँच गई, चली थी यहाँ से यहाँ पहुँच गई, तो हमें बताना है कि ये वाला जो पॉइंट है वो इस पॉइंट से कौन सी दिशा में है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आप कर सकते हो। तो ये होता है पूर्व, ये होता है पश्चिम, ऑब्वियसली बात है यहाँ से इधर को कौन सा आ, कौन सी दिशा है, पूरब, तो पूर्व में है ऑप्शन नंबर सी, तो सी इसका आंसर रहेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चलो <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास, इसमें आपको बताना है छोटा बड़ा के हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा सबसे बड़ा है या कौन सा सबसे छोटा है। इसमें कहा गया है ए जो है वो बी से दो वर्ष बड़ा है। कौन? ए बी से, भाई ए जो बड़ा है किससे, बी से, कितना, दो वर्ष बड़ा है। फिर कहा है बी सी से पाँच वर्ष बड़ा है, बी सी से पाँच वर्ष बड़ा है तो सी नीचे होगा और इससे कितना बड़ा है, पाँच वर्ष बड़ा है। फिर कहा है सी डी से तीन वर्ष बड़ा है, जो सी है वो डी से तीन वर्ष बड़ा है तो डी और भी नीचे होगा भाई, और भी छोटा होगा। आगे कहा है कि डी ई से छः वर्ष छोटा है, जो डी है वो ई से छः वर्ष छोटा है, तो यहाँ पर तीन का डिफरेंट है तो छः वर्ष छोटा है तो यहाँ पर इस बी और सी के बीच में होगा ई, ठीक है। अब इसमें पूछा गया कि सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा तो अभी डी है, तो ऑप्शन नंबर डी यानी डी सबसे छोटा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें आपको एक आ, मतलब सीटिंग अरेंजमेंट है और बहुत इजी है, ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। इसमें देखते हैं क्या आंसर आएगा, कैसे सॉल्व करते हैं। चलिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हमने ये वाला क्वेश्चन में थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, देखते हैं एक बार इसको ट्राई करते हैं दूसरे द्वारा। इसने कहा कि ए बी से दो वर्ष बड़ा है, जो ए है वो बी से बड़ा है, कितना, दो वर्ष, इसमें और इसके बीच में दो का डिफरेंट है। फिर कहा है बी सी से पाँच वर्ष छोटा है, बी सी से छोटा है, सॉरी यहाँ पर छोटा है, मैंने पहले बड़ा कर दिया था, तो बी सी से पाँच वर्ष छोटा है, तो सी से पाँच वर्ष छोटा है, यानी इन दोनों के जो बीच का डिफरेंट है वो कितना है, कितना है, पाँच का, पाँच का डिफरेंट है, सी से पाँच वर्ष छोटा है, ठीक है। सी डी से तीन वर्ष बड़ा है, जो सी है वो डी से तीन वर्ष बड़ा है, तो तीन वर्ष बड़ा होने का मतलब क्या है, कि यहाँ पर होगा, ऑब्वियसली बात है यहाँ पर होगा। तो आ, क्या बोला, सी डी से तीन वर्ष बड़ा है तो डी यहाँ पर होगा, तभी तो तीन का डिफरेंट है यहाँ पर। अब पूछा है सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा बी आएगा। तो पहले जो है थोड़ा सा मैंने गलत पढ़ रहा पढ़ लिया था, इस तरह से क्वेश्चन जो है गलत हो गया था, तो ऑप्शन नंबर इसका बी आंसर रहेगा, पहले डी बताया था। ओके चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसमें आपको सेट करना है, किस तरह से सेट करेंगे जल्दी से फटाफट से। देखिए इसने कहा कि एक पंक्ति में भाई ये दिए हुए हैं बंदे बैठे हैं और पश्चिम दिशा की ओर मुंह इन्होंने कर रखा है, ठीक है, यानी इस तरह से लाइन में बैठे हुए हैं और इधर को सबका मुंह है, ठीक है, पश्चिम इधर होता है, इधर को है सबका मुंह। अब देखते हैं पी और तथा क्यू एक साथ बैठे हैं, भाई पी पी और क्यू एक साथ बैठे हुए हैं, मैंने मान लिया कहीं पर भी बैठे हैं। और आगे कहा है आर दक्षिण छोर पर बैठा है, तो आर जो है सबसे लास्ट में है, दक्षिण नीचे होता है, बैठा है, तथा एस उत्तर की छोर पर, तो एस सबसे उत्तर है इधर, ठीक है। टी क्यू तथा आर का पड़ोसी है, टी क्यू और आर का पड़ोसी है, तो टी भाई यहाँ पर लिखना पड़ेगा और क्यू और आर का पड़ोसी हो जाएगा, इसका भी पड़ोसी हो गया क्यू का और इसका भी पड़ोसी हो गया टी, बीच में रखने से। अब उसने पूछा है कि मध्य में कौन है, तो मध्य में तो क्यू आया है, क्यू का मतलब ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, आंसर होएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, काफ़ी जो है मतलब लॉन्ग वीडियो हो चुकी है, कोई बात नहीं। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री, ठीक है, जल्दी से आपको बताना है इसका आंसर क्या रहेगा। इसमें भी वही किया गया जैसे मैंने इस अभी इससे पहले क्वेश्चन बताया था, आ, मतलब छोटा बड़ा वाला सैन, इसमें भी सीन है। जल्दी से आपको बताना है क्या इसका आंसर रहेगा। देखिए P का भार Q का दो गुना है, भाई उसमें गुना करके दे रखा है, उसमें वर्ष में दे रखा था, तो सेम सेम ही अप्रोच आपको लगानी है। उसने कहा कि P का भार Q से दो गुना है, यानी P जो है वो Q से ज़्यादा भारी है, भारी को मैं ऊपर लिख रहा हूँ और हल्के को नीचे, उसी प्रकार से कम एज वाले को नीचे और ज़्यादा एज वाले को ऊपर, ऐसे आपको सोल्व करना चाहिए, ठीक है। फिर आगे बोला है Q का भार R का आधा है, Q R का आधा है, तो भाई यहाँ Q भी यहाँ पर होगा। P का भार Q का दो गुना है, P जो है Q से दो गुना है और Q का भार R का आधा है, तो भाई जो Q होगा, सॉरी R होगा, वो यहाँ पर होगा, ठीक है।
आगे बढ़ा बोला है आर का भार टी का तीन गुना है। भाई आर जो है वो टी से तीन गुना है तो टी यहाँ होगा नीचे, एक इससे क्यू से एक कदम नीचे होगा टी, ठीक है। ये चूँकि ये दो गुना है तो ये तीन है तो ये थोड़ा सा नीचे जाएगा। आगे बोला है टी का भार एस का आधा है, तो टी का भार आधा है तो ये एस यहाँ पर होगा, ठीक है। तो आपको ये सोल्व करना आ जाएगा इजीली जब आप प्रैक्टिस करोगे। मैं आपको टॉपिक वाइज जो है reasoning के क्वेश्चन सोल्व कराऊंगा तो आप इसी तरह से आसानी से सोल्व कर दोगे, ठीक है। क्या बोला, टी का भार एस का आधा है और क्यू का भार पी आर एस और टी में से कितने व्यक्तियों से अधिक है, तो ये हमें हमने सोल्व कर लिया। अब पूछा है कि क्यू का भार भाई कितने व्यक्तियों से अधिक है, तो ये तीन व्यक्तियों से अधिक पूछा है, तो एक व्यक्ति से अधिक है केवल टी से, क्योंकि टी का ही भार केवल क्यू से कम है, बाकी सबका ज़्यादा है। तो ये पूछा है कि क्यू का भार कितने व्यक्तियों से अधिक है, तो एक, यानी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ए इसका आंसर रहेगा, केवल किससे अधिक है, टी से। तो इस तरह से आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, बहुत आसानी से सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसमें आपको बताना है कि यहाँ पर कौन सी आकृति आएगी, यहाँ कौन सी आकृति आएगी। तो मैं समझाने क्या इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन का आंसर बता दे रहा हूँ। इसमें आएगा ये वाली आकृति, ठीक है, इसमें ये वाली आकृति आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें आपको बताना है, इसमें ये जो आकृति है आपकी, ये इन कौन से ऑप्शन में आपको मिलेगी, ठीक है, इसमें आपको बताना है जल्दी से फटाफट से। तो ये मिलेगी आपको इस वाले ऑप्शन में, देखिए ये रही, इतनी, ठीक है, इतना और इतना और इतना, ठीक है, बीच वाला नहीं, इतना इतना इतना, ठीक है, समझ में आया भाई। ये वाली जो आकृति है आपको कहाँ पर दिख रही है, ये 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 ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब इसमें आपको कागज़ वाला क्वेश्चन है, इसको फोल्ड करके काटा गया है। भाई ये गोल था, इसको पहले इस तरह से फोल्ड किया गया है, फिर एक बार इधर से इसको फोल्ड किया गया है, इस तरह से आ गया, फिर यहाँ से कट कर दिया गया है। अब जब कट करने के बाद ये तीन जगह से कट कर दिया, तो कट करने के बाद जब इसको ओपन करेंगे तो किस तरह से ये दिखेगा, ये पूछा गया है इसमें, तो आंसर हो जाएगा इस तरह से, ठीक है, इस तरह से ये दिखेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
फोर्टी सेवन, ये एक आकृति दी गई है, ये एक आकृति दी गई और यहाँ पर मिरर रखा गया है, ठीक है। इसमें आपको बताना है कि इस मिरर में देखने पर ये चीज़ कैसी दिखेगी, ठीक है। तो मिरर वाले क्वेश्चन भी आते हैं, इसमें आपको बताना है कि ये मिरर में देखने पर, इस वाले मिरर में देखने पर ये चीज़ कैसी दिखेगी, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। तो इस तरह से ये दिखेगी, ठीक है। ये चीज़ें क्या हो जाएगी, इधर हो जाएगी और एक दूसरे के विपरीत, ठीक है। इस तरह से आप सोल्व करेंगे। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास, हम्म चलिए अगला क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है, एक मिनट पूरा क्वेश्चन दिखा दूं आपको। ये आपकी एक डाइस दिया हुआ है, इसमें आपको भाई ये ओपन डाइस दिया हुआ है ये चीज़, ठीक है। इसमें आपको बताना है कि कौन सा डाइस इसमें से नहीं बन सकता, या फिर एक मिनट क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं क्या पूछा गया है। इसमें बताना है आपको कि कौन सी आकृति, एक मिनट, इसमें आपको देखना है कि कौन सा डाइस बन सकता है या इनमें से चारों में से इसके अकॉर्डिंग कौन सा अलग है। चलिए अब देखते हैं, यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं। चलिए देखिए, हमें पता है कि ये जो है छः चार के विपरीत है और तीन पाँच के विपरीत है, और एक दूसरे के जो विपरीत संख्या होती है भाई, जो एक दूसरे के विपरीत होती है वो एक साथ नहीं दिख सकती। तो इसमें ये पूछा गया है कि इसमें से कौन सा डाइस बन सकता है इस आकृति से, ठीक है। ये ओपन डाइस है, इसमें से कौन सा डाइस हमें बन सकता है, तो यही बताना है आपको। तो ये दो चीज़, दो पॉइंट आपको ध्यान रखना है भाई। छः के विपरीत क्या है, चार, तो ये एक दूसरे के बरा, एक दो एक साथ नहीं दिख सकते। जो एक एक दूसरे के विपरीत होती है जो सतह है वो एक साथ नहीं दिख सकती है। उसी प्रकार तीन और पाँच एक साथ नहीं दिखना चाहिए, और एक और दो एक दूसरे के विपरीत हो गए तो ये भी एक साथ नहीं दिखने चाहिए। पहला ऑप्शन लेते हैं एक छः चार, देखिए छः और चार एक साथ दिख रहे हैं चूँकि, और जबकि यहाँ पर क्या है विपरीत है, तो विपरीत चीज़ एक साथ नहीं दिखेगी, ये गलत हो जाएगा। तीन दो पाँच, तीन दो पाँच, भाई तीन के विपरीत पाँच है तो तीन और पाँच एक साथ दिख रहे हैं, ये नहीं बनेगा। अब देखते हैं यहाँ पर एक तीन चार, भाई एक के विपरीत तो दो है, तीन के विपरीत पाँच है, तो बिल्कुल, और जो चार है उसके विपरीत क्या है छः है, तो एक दूसरे के विपरीत वाला यहाँ पर नहीं शो हो रहा है, तो इसलिए ये वाला डाइस हमारा बन जाएगा। और एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं, दो एक छः, दो, देखिए दो के विपरीत क्या है एक है, एक के विपरीत दो या दो के विपरीत एक है, तो ये भी नहीं बनेगा क्योंकि दो और एक एक साथ दिखा रखे हैं। तो इस तरह से आप सोल्व करेंगे इसको। चलिए फटाफट से देख लेते हैं, अब काफ़ी टाइम हो गया।
देखिए इस तरह का क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगा, एक इस तरह का क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। डायरेक्टली आपको इसकी कुछ भी नहीं पढ़ना है, बस इस वर्ड को देखना है और इन आव्यूह को आपको एनालिसिस करना है इस वर्ड के अकॉर्डिंग। सबसे स्टार्टिंग में आपका पी, सबसे स्टार्टिंग में आपका पी, तो पी को आपको चेक करना है कि भाई पी यहाँ पर कहाँ है। तो पी देखिए एक तो ये है, एक ये है, और कहीं पर पी दिखा आपको? नहीं दिख रहा। तो देखिए पी से एक तो हमारा फाइव और एट यानी फाइव एट फिफ्टी एट, और इस वाले पी से सेवन और सिक्स, भाई इधर से सेवन लाइन में आ रहा है और इधर से सिक्स में आ रहा है, तो सेवन सिक्स यानी सेवेंटी सिक्स, या तो फिफ्टी एट होगा स्टार्टिंग में या फिर होगा सेवेंटी सिक्स। और उस भाई ऑप्शन में हमें चेक करते हुए चलना है। तो ये तो होगा नहीं और ये भी नहीं होगा, या तो ये होगा क्योंकि यहाँ पर फिफ्टी एट है और यहाँ पर सेवेंटी सिक्स है। तो इस तरह से आपको करना है इस क्वेश्चन को, और ये हर एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है, हर एग्ज़ाम में आपको मिलेगा ये क्वेश्चन। इस तरह से आपको इसको देखना है। सॉरी, एक यहाँ पर भी है हमारा पी, एक यहाँ भी है, ठीक है, तो एक ये भी बन सकता है भाई, तो ये भी बन सकता है। और ऑप्शन नंबर हमारा जो है, फिर आगे देखते हैं भाई, ए, ए कहाँ पर है, ए चेक करना है आपको, ए कहाँ पर है। देखिए ए एक ये रहा, और कहाँ पर है ए, तो ए एक ही जगह पर है, तो ये है फोर्टी, तो बनेगा केवल फोर्टी। तो दूसरे नंबर पर ए है, तो दूसरे नंबर पर यहाँ पर भी फोर्टी होना चाहिए। तो हमें स्टार्टिंग में ही यहाँ पर पता चल गया था कि नाइन्टी फाइव, सॉरी दूसरे नंबर पे हमें पता चल जाएगा कि फोर्टी केवल और केवल एक ही ऑप्शन में है, सॉरी दो ऑप्शन में, तो ये वाले कट जाएगा और ये कट जाएगा। अब ये और इसमें हम चेक करेंगे। अगला है हमारा आर, आर कहाँ पर है, आर हम चेक करते हैं। एक तो ये रहा आर, तो इससे बनेगा सेवन, थर्टी फोर इस वाले आर से, और कहाँ पर है आर, एक ये रहा, ठीक है, इससे बनेगा हमारा seventy seven, thirty four seventy seven. अब चेक करते हैं और कहीं पर है, और नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है आर, ठीक है, या तो थर्टी फोर होगा या फिर आर का मान सेवेंटी सेवन होगा। तो सेवेंटी सेवन यहाँ पर दिया हुआ है और कहीं पर नहीं दिया हुआ है, ना तो थर्टी फोर दिया हुआ है ना ही सेवेंटी सिक्स और कहीं पर। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा ये, चूँकि इसमें हमें नहीं मिला एट्टी सिक्स, कहीं पर भी आर का मान नहीं मिल रहा, और इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है।
इसमें आपको बताना है, देखिए वह आरेख चुनिए जो सब्जी, प्याज और खाद्य पदार्थ में संबंध बताता हो। सब्जी क्या होती है? खाद्य पदार्थ होती है। प्याज भी एक तरह की खाद्य पदार्थ है, लेकिन प्याज सब्जी के भी अंतर्गत आती है। तो इस तरह से हमें ऑप्शन नंबर डी जो है, सॉरी बी जो है, यह आंसर रहेगा। सबसे ऊपर रहेगा हमारा खाद्य पदार्थ, फिर उसके अंतर्गत आएगी सब्जियां और सब्जियों के अंतर्गत आएगी हमारी प्याज। ठीक है, तो प्याज एक प्रकार की सब्जी है और सब्जी क्या है, एक प्रकार का खाद्य पदार्थ है, यानी खाने की चीज़ें हैं। तो इस तरह से हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह से हमने ये क्वेश्चन को सॉल्व किया है, मतलब 50 क्वेश्चन थे, इनको सॉल्व किया है और काफ़ी टाइम लग गया, इतना टाइम भी नहीं लगा, लेकिन आपको अगर लग रहा है कि ऐसा टाइम लग गया तो आप स्पीड बढ़ा के जो है वीडियो को देखा करें, इससे आपको हेल्प मिलेगी, आपका टाइम भी बच सकता है। अगर आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है तो मैं सजेस्ट, सजेस्ट करूँगा कि आप मेरे साथ साथ क्वेश्चन को सॉल्व करते चलिए, नॉर्मल स्पीड में देखिए वीडियो को, ताकि आप मुझसे पहले ही जो है अपना आंसर जो है निकालने की कोशिश करें। आप स्पीड में देखोगे तो उसमें आप फिर देखोगे, आप अप्रोच नहीं लगाओगे, ठीक है। आप मतलब स्लो में देखोगे, नॉर्मल स्पीड में, तो आपको टाइम मिल जाएगा खुद से आंसर निकालने का, ठीक है। तो इस तरह से आपको कर, देख सकते हो, जैसे भी आपको अच्छा लगे। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.